सो हेलो दोस्तों, my name is Jimmy और यार finally Thor love and thunder release हो ही गई। और यार मूवी काफी ज्यादा अच्छी तो नहीं, पर हाँ ठीक ठीक बोल ही सकते हैं, इतनी भी ज्यादा बेकार नहीं थी। तो इसीलिए ज्यादा देर ना करते हुए वीडियो का फुल एक्सप्लेनेशन शुरू करते हैं। तो कहानी शुरू होती है गौर the God butcher के प्लेनेट से, जहां भुखमरी की वजह से सारे ही लोग मर चुके हैं और उस प्लेनेट पर गौर और सिर्फ उसकी बेटी ही जिंदा बची है। और थोड़ी देर बाद उसकी बेटी की भी मौत हो जाती है भूख से। लेकिन फिर भी गॉड से मदद मांगता है, उनसे प्रार्थना करता है कि वो ये सब ठीक कर दे। लेकिन तभी गौर को जंगल में से कुछ आवाजें आती है और गौर वहां जाता है और उसे एक गोल्डन फ्लावर गॉड और उसी के सामने एक ब्लैक गॉड भी दिखता है, जिसके पास ही नेक्रोसोड भी पड़ी होती है। और फिर गौर गोल्डन गॉड का सम्मान करने लगता है, उसके आगे अपना सर भी झुकाता है। फिर गोल्डन गॉड गौर को बताता है कि मैं बहुत ज्यादा पावरफुल गॉड हूँ और मैंने ही इस ब्लैक गॉड को मारा है, जो कि इस नेक्रोसोड का होल्डर भी था। और वो नेक्रोसोड के बारे में बताता है कि ये स्वॉर्ड ब्रह्मांड से भी ज्यादा पुरानी है और ये वक्त वक्त पर अपना होल्डर खुद ही चुनती है, लेकिन ये शापित है और जो भी इसे यूज करता है ये उसे भी शापित बना देती है। फिर गौर उस गॉड की पूजा करता है और उससे बोलता है कि मुझे आपकी मदद की जरूरत है, इस प्लेनेट के सारे लोग मर चुके हैं भुखमरी की वजह से। लेकिन वो गॉड बोलता है कि तुम मरो या जियो, हमें उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, तुम्हारे जान की हमें कोई भी परवाह नहीं है। ये सब सुनकर गॉड शौक हो जाता है और बोलता है कि तुम हमारी पूजा के लायक नहीं हो, तुम तो गॉड कहलाने के भी लायक नहीं हो। और ये सब सुनकर गॉड को गुस्सा आ जाता है और वो गौर को जान से मारने लगता है। तभी नेक्रोसोट उड़कर गौर के हाथ में आ जाती है और बोलती है कि इन सभी गॉड को मार दो, ये इसी लायक है। और तभी गौर गोल्डन गौर को मार देता है और कसम खाता है कि इस ब्रह्मांड के किसी भी गॉड को जिंदा नहीं छोड़ेगा। और फिर वो अलग अलग प्लेनेट पर जाकर वहां के गॉड को मारने लगता है। और वहीं दूसरी तरफ Thor मेडिटेशन कर रहा होता है और गौर कुछ बच्चों को कहानी सुनाता है और कहानी के साथ साथ हमें Thor का ट्रांजेक्शन भी देखने मिलता है। फिर उस प्लेनेट पर कुछ मॉन्स्टर हमला कर देते हैं और गार्डियन उन मॉन्स्टर्स को हरा नहीं पाते और वो बुलाते हैं Thor को, और Thor आते ही सबको मार देता है। फिर Thor और गार्डियंस वहां से जाने ही लगते हैं और तभी स्टार लॉर्ड के पास अलग अलग जगह से मैसेज आते हैं और तभी उन्हें पता लगता है कि एक ऐसा कैरेक्टर है जो सभी गॉड को मारना चाहता है। और तभी Thor को अपनी फ्रेंड लेडी सिप भी दिखती है उसी स्क्रीन पर। तभी Thor और गार्डियंस दोनों अलग अलग हो जाते हैं और Thor जाता है उस प्लेनेट पर जहां उसे अपने फ्रेंड की डेड बॉडी देखने मिलती है। और वहीं पर लेडी जिप भी होती है जिसका एक हाथ कट गया है गौर की आर्मी से लड़ते लड़ते। और तभी लेडी जिप Thor को बताती है कि अब गौर अर्थ पर गया है, यानी कि न्यू एसगार्ड पर। और तभी Thor न्यू एसगार्ड के लिए निकल जाता है। और फिर हमें बताया जाता है अर्थ का एक सीन, जिसमें हमें पता चलता है कि जेन फोस्टर को कैंसर हो चुका है और वो मरने के काफी ज्यादा करीब है। और वो हॉस्पिटल में एक बुक पढ़ती है जिसमें म्योनेर का नाम देखकर उसे लगता है कि उससे न्यू एसगार्ड जाना चाहिए और वो वहां पर जाती है और वो म्योनेर के उन्हीं टुकड़ों को देखती है और तभी म्योनेर के टुकड़े हिलकर जेन फोस्टर के हाथ में आ जाते हैं और जेन फोस्टर बन जाती है माइटी Thor. फिर हम देखते हैं कि गौर अपनी आर्मी को लेकर न्यू एसगार्ड आया है एसगार्डियन को मारने के लिए और तभी वहां आता है Thor और वो आते ही गौर की आर्मी से लड़ने लगता है और फिर उसे दिखती है वहां माइटी Thor. और फिर हमें Thor और गौर की थोड़ी सी फाइट बताई जाती है जिसमें गौर हार जाता है और वो वापस चला जाता है अपने साथ एसगार्डियन के कुछ बच्चे लेकर। और फिर Thor जेन फोस्टर से बात करता है कि तुमने ये सब कैसे किया, मतलब तुमने म्योनर कैसे उठाया। तभी जेन फोस्टर बोलती है कि मुझे बस म्योनर की याद आई और म्योनर मेरे हाथ में आ गया।
तभी हमें दिखता है एक फ्लैशबैक जिसमें हमें दिखाया जाता है कि जैन और Thor दोनों साथ में रह रहे हैं और Thor म्योनेर से बोलता है कि मेरे प्यारे फ्रेंड म्योनेर, तुम्हें हमेशा जैन की मदद करनी होगी। और यही शब्द म्योनेर अपने ऊपर एंचाइंट कर लेता है। तो इसी वजह से जब जैन म्योनेर के पास जाती है तो म्योनेर सेंस कर लेता है कि जैन की जान खतरे में है और वो जुड़कर जैन के हाथ में आ जाता है। और फिर से हमें दिखाया जाता है प्रेजेंट, जहाँ सारे गार्डियन बोल रहे होते हैं कि हमें हमारे बच्चों को वापस लाना होगा। फिर Thor, माइटी Thor और वेलकरी ये तीनों बच्चों को वापस लाने के बारे में सोचने लगते हैं और तभी हेमडल का बेटा जिसका नाम एलेक्स है वो Thor के साथ कम्युनिकेट करता है, वैसे ही जैसे हेमडल करता था Thor के साथ। और एलेक्स के पास भी अपने पिता की पावर है। फिर वो Thor को बताता है कि सारे बच्चे शेडो रियाल में हैं, जहां पर सिर्फ अंधेरा ही और वहां पर गोर ने उन बच्चों को एक पिंजरे में कैद कर रखा है। फिर Thor वहां जाने की तैयारी करने लगता है, लेकिन उसे लगता है कि वहां अकेले जाना अच्छा नहीं होगा, वहां अपने साथ और भी गॉड को ले जाना चाहिए। तो इसीलिए वो जाते हैं द गॉड ऑफ स्काई के पास, मतलब ज्यूस के पास, और उससे बोलते हैं कि हमें तुम्हारी मदद चाहिए गॉड द गॉड बुचर से लड़ने के लिए। लेकिन ज्यूस उससे लड़ने से साफ साफ मना कर देता है क्योंकि ज्यूस डरता है गॉड द गॉड बुचर से। और ज्यूस बोलता है कि इस जगह के बारे में गॉड्स के अलावा कोई भी नहीं जानता। और ज्यूस Thor से बोलता है कि अब तुम भी यहाँ से नहीं जा सकते क्योंकि गॉड तुमसे यहाँ का पता निकला लेगा। तब Thor ज्यूस को कायर बोलता है और ज्यूस को गुस्सा आ जाता है और वो अपना थंडरबोल्ट Thor के ऊपर फेंकता है, लेकिन Thor उसका थंडरबोल्ट आसानी से पकड़ लेता है और वापस ज्यूस के ऊपर ही फेंक देता है और ज्यूस उससे घायल हो जाता है। फिर Thor ज्यूस का वेपन उठाता है और वहां से निकलने लगता है, लेकिन तभी वहां ज्यूस के वॉरियर आ जाते हैं और उन पर हमला कर देते हैं और उसी लड़ाई में कोर की पूरी बॉडी टूट जाती है, लेकिन कोर मरता नहीं है। फिर Thor कोर का फेस उठाकर वहां से निकल जाते हैं। लेकिन ज्यूस ने Thor को और भी कुछ बताया था, जैसे कि गोर का प्लान कि गोर इटर्निटी के पास जाना चाहता है और उससे एक विश मांगना चाहता है कि इस यूनिवर्स से सभी गॉड को खत्म कर दो। और इटर्निटी के बारे में ये बोला जाता है कि जो भी शख्स इटर्निटी के पास सबसे पहले जाएगा वो उसकी एक विश पूरी करेगा, लेकिन उस तक पहुंचने के लिए गेट ऑफ इटर्निटी खोलना पड़ेगा और उसकी चाबी क्या है, कहाँ है, ये किसी को भी नहीं पता। फिर Thor माइटी Thor और वेलकरी के साथ शेडो रियाल में पहुंच जाता है और वहां माइटी Thor को एक पेंटिंग दिखती है जिसमें गेट ऑफ इटर्निटी की चाबी की पेंटिंग बनी हुई है। फिर माइटी Thor Thor का स्टॉर्म ब्रेकर उठाती है और दूर फेंक देती है और Thor उससे पूछता है कि तुमने ऐसा क्यों किया। फिर वो बताती है कि गेट ऑफ इटर्निटी की चाबी और कुछ नहीं बल्कि स्टॉर्म ब्रेकर ही है। तभी उनका सामने गौर आ जाता है और उन तीनों को कैद कर लेता है, लेकिन वो तीनों आसानी से छूट जाते हैं वहां से। और फिर गौर के साथ फाइट करते समय वेलकरी गौर के ऊपर थंडरबोल्ट से हमला करती है, लेकिन वही थंडरबोल्ट गौर वेलकरी से छीनकर उसके ही सीने के आर पार कर देता है, जिसे देख Thor लड़ाई बंद कर बाइफ्रॉस्ट खोलता है स्टॉर्म ब्रेकर की मदद से। तभी गौर स्टॉर्म ब्रेकर को पकड़ लेता है पीछे से और Thor जैन और वेलकरी को लेकर अर्थ पर पहुंचता है और दोनों को हॉस्पिटल ले जाता है। और फिर Thor को पता चलता है कि जैन को कैंसर है और जब जब भी वो माइटी Thor बनती है ये कैंसर और भी ज्यादा बढ़ने लगता है और अगर अब वो एक भी बार माइटी Thor बनी तो वो अपनी जान भी खो देगी। फिर Thor जैन से बोलता है कि अब तुम म्योनर समन नहीं करोगी और वो दोनों को हॉस्पिटल में छोड़कर थंडर बोल्ट की मदद से शेडो रियल में चला जाता है, जहां उसे गौर दिखता है गेट ऑफ इटर्निटी का गेट खोलते हुए। और फिर Thor और गॉड की फाइट होती है और फिर Thor और गौर की फाइट होती है और गौर Thor को मारने ही वाला होता है नेक्रोसोर्ड की मदद से। और तभी वहां आ जाती है जेन फॉस्टर और वो गोर पर हमला कर देती है और इधर Thor और माइटी Thor दोनों मिलकर नेक्रोसोर्ड तोड़ देते हैं। और जैसे ही नेक्रोसोर्ड टूटती है तो गोर के पास कोई भी पावर नहीं बचती, लेकिन उसने गेट ऑफ इटर्निटी तो खोल ही दिया है तो वो उसके अंदर जाता है। और अब जैन ने भी एक और बार म्योलनिर समन कर लिया तो वो बिल्कुल मरने की हालत में होती है। और तभी Thor और जैन भी गोर के पीछे पीछे इटर्निटी के सामने चले जाते हैं और गोर विश मांगने ही वाला होता है, लेकिन Thor उसे समझाता है कि तुम अपनी बेटी को ही वापस मांग लो सब गॉड को मारने की बजाय। लेकिन गोर बोलता है कि उसकी देखभाल कौन करेगा, तो माइटी Thor बोलती है कि तुम उसकी चिंता मत करो और उसका ख्याल रखता है Thor. और बस फिर गोर समझ जाता है Thor की बात और वो अपनी बेटी को वापस मांगता है। और इन सब के अलावा दो पोस्ट क्रेडिट सीन भी थे, अगर आप बोलते हो तो मैं उनके ऊपर भी वीडियो जल्दी ही लाऊंगा। तो बस यही थी इसकी स्टोरी। बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। अब हम मिलते हैं अगली वीडियो में।
Like three, four years?
Eight years, seven months, and six days, give or take.